सोशल मीडिया पर अपने संघर्ष की कहानी बताने के बाद अनिल अगरवाल को मिल रहे हैं फिल्मों के ओफ़र या अनिल अगरवाल के इस संघर्ष के लिए एक लाइक तो बनता ही है दोस्तों कौन कहता है कि आस्मा में सुराख नहीं हो सकता है एक पत्थर तो तबियत से उचालो यारो विदानता समू के अनिल अगरवाल ने इस कहावत को सही साबित कर दिया बले ही आज उन्हें हर कोई जानता हो लेकिन हकीकत यह है कि अपने सपनों को पूरा करने जब वो बिहार से सपनों के शहर मुंबई आये थे तो उनका हाथ बिलकुल खाली था 68 वर्षी अगरवाल की किसमत खुद लिखने की कहानी जानने के बाद अब उनको किताब लिखने से लेकर उनकी बायोग्राफी बनाने के लिए बड़े बड़े निरमाताओं की ओर से ओफर मिल रहे हैं उनका ऐसा स्वाकत हो रहा है जैसे किसी रॉक स्टार का होता है दरसल इस साल 15 फरवरी को अगरवाल ने बिहार से मुंबई की अपनी यात्रा के बारे में पहला ट्वीट किया उन्होंने लिखा करोडों लोग अपनी किसमत आजमाने मुंबई आते हैं मैं भी उन्हीं में से एक था मुझे याद है कि जिस दिन मैंने बिहार चोड़ा मेरे हाथ में सिर्फ एक टिफिन बॉक्स और विस्तर बंद था इसके साथ आखों में सपने मैं विक्टोरिया टर्मिनर्स स्टेशन पहुँचा और पहली बार कई चीज़ों को देखा इसके बाद उन्होंने अपनी लंडन यात्रा के बारें बताया जहां उन्होंने एक मल्टी नैशनल नैचुनल रिसोर्स कमपनी को लीड किया ये कमपनी जस्ता, सीसा, चांदी, लोह, आयसक, इसपात, तामबा, एलिमूनियम, बिजली, तेल और गैस शेत्र में कारुबार करती है मेटल किंग ने पीटी आई भाषा से इंटर्वी में का कि मैं कोई स्टार नहीं हूँ, मैं बहुत बढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं फिल्म एक्टर नहीं हूँ, लेकिन मुझे जो रिस्पॉंस मिला वो जबरदस्त है मेरे एक ट्वीट पर 20 लाग प्रतिक्रियाय मिली है, मैं खुद हैरान हूँ, अगरवाल कहते हैं कि पब्लिशर लगातार उनके लोगों से पुस्तक अधिकार के लिए संपर कर रहे हैं फिल्मों के ओफर भी उनके पास आए हैं, उन्होंने किसी का नाम लिये भी न कहा, कोई एक फिल्म कमपनी नहीं है, जिसने संपर किया हो सभी बड़े निर्माताओं ने संपर किया, वो मुझे बायोपिक के लिए पैसे देना चाहते हैं मैं अपने सहयोगी और बेटी प्रिया से बात करने के बाद इस पर फैसला करूँगा अपने ट्वीट की शिंखला में अगरवाल ने अपनी शुरुवाती यात्रा, अपने मुश्किल वर्ष, अपने संगहर्ष और डिप्रिशन का जिक्र किया यदि आप हमारी चनल को अप्रिशेट करना चाहते हैं, ऐसे ही वीडियो के लिए तो हमें सूपर थैंक से द्वारा गिफ्ट बेच सकते हैं और अपना प्यार हम तक पहुचा सकते हैं